यहां बात करते हैं क्रिप्टोग्राफी की, तो सिंपल अगर नेटवर्क में हम कोई डाटा भेजते हैं, तो हजारों लाखों लोग एक साथ जुड़े हैं, तो हमारा डाटा चोरी होने का भाय होता है, तो इसी को सुरक्षित करने के लिए हम उप्योग करते हैं, कौन सी स्बाइज रहा हैं, उसको एक कोडिंग के फोर्म में करेंगे, जैसे वो करणा हो जाएगा, यो कहलाता है, साइफर टेक्स्ट और साइफर टेक्स्ट को सामने वाला व्यक्ति, जिसको रिसीब हुआ है, ऋसको फिर से decode कर लेगा तो coding की format में भेजा जाना उसे encryption कहलाता है जो text convert हुआ था, cypher text बोलते हैं, सामने वाला उसे decrypt करेगा उसे decryption बोलते हैं और जब बदल जाएगा तो वो plain text में बदल जाएगा दोनों ही जगे आपको एक key देखने को मिल जाती हैं जिसके माध्यम से encryption भी किया जाता है और secret key के माध्यम से decryption भी किया जाता है यह पूरी method कहलाती है आपकी cryptography, cryptography के बहुत सारे प्रकार होते हैं जैसे asymmetric और symmetric हो जाती है तो उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे